हेलो Stockia, मैं हूं Mohit Pathak, founder Stockia and thank you for watching this video. और अगर आप इस वीडियो के माध्यम से मेरे चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को भी दबा के रखिए ताकि इस तरह नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। मैं आपके लिए डेली बेसिस पे प्री मार्केट के वीडियोस और वीकली बेसिस पे वीकली आंसर्स लाता हूं, जिसमें हम सब ये डिस्कस करते हैं कि अगले दिन निफ्टी बैंक निफ्टी में किस तरीके से ट्रेड किया जा सकता है, कहां पे सपोर्ट रेजिस्टेंस, कहां पे बाई, कहां पे सेल किया जा सकता है और मार्केट का क्या व्यू रह सकता है। साथ ही साथ मुझे अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखाई देती है तो मैं आपके साथ उसका भी शेयर करता हूं, उसको भी प्रॉपर एनालिसिस के साथ। सो, अच्छे लगते हैं तो आप जरूर लाइक करिए। कंफ्यूजन कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप मुझे यहाँ पे चाहो तो कॉन्टेक्ट कर सकते हो WhatsApp के थ्रू। प्लस मैंने अपने फ्री WhatsApp group की लिंक इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे रखी है, तो आप उसको भी चाहो तो ज्वाइन कर लो, जहां पे काफी लाइव मार्केट में अपडेट देता रहता हूं। साथ ही साथ आप मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लो, जिसमें मैं निफ्टी बैंक निफ्टी में किस तरीके से ट्रेड किया जाता है वो लाइव मार्केट में समझाता हूँ। एक तो प्री मार्केट का वीडियोस होता है जो हम इसमें प्लानिंग करके चलते हैं, और अगर उस प्लानिंग से अलग कुछ हो रहा है तो हम यहाँ पे मैं इसको अपडेट देता हूँ और यहाँ पे आप लोग पा सकते हो, फिर इसको अंडरस्टैंड कर सकते हो कि किस तरीके से प्री मार्केट के प्लान में कुछ चेंज हुआ है और किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए। या फिर अगर कोई नई अपॉर्चुनिटी मुझे मिलती है तो मैं वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। साथ ही साथ सभी वीडियोस की लिंक यहाँ पे आपको मिल जाएगी, तो अगर नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो वो भी आपको हेल्प मिलेगी। ओके, चलिए तो अब मैं सबसे पहले आपको मेरा फॉर्मेट पता है डेटा और चार्ट। तो सबसे पहले डेटा अगर देखें तो निफ्टी के डेटा को पहले देख लीजिए। सो निफ्टी का जो हमारे पास डेटा है वो दिखाई दे रहा है अठारह हज़ार पाँच सौ का हमारे पास दिखाई दे रहा है रेजिस्टेंस और अठारह हज़ार चार सौ का हमारे पास दिखाई दे रहा है सपोर्ट। नेक्स्ट रेजिस्टेंस हमारे पास है अठारह हज़ार छह सौ का, तो मैं इसको एक्चुअली सात सौ का मान के चलता हूं, तो अठारह हज़ार सात सौ का हमारे पास रेजिस्टेंस है। और आपको वीकली एनालिसिस में मैंने बताया हुआ है कि छह सौ पचास का हमारा रेजिस्टेंस है। तो मैं एक्चुअली सात सौ का ऑप्शन चेन के बेसिस पे अंडरस्टैंड कर रहा हूं और अठारह हज़ार चार सौ का ऑप्शन चेन के बेसिस पे सपोर्ट अंडरस्टैंड कर रहा हूं। बाकी मैं और देखूंगा। तो फिलहाल ऑप्शन चेन से हमें ये पता चलता है कि रेंज हमारी कितनी है। उसके बाद डायरेक्शन कैसे पता चलेगा? सो डायरेक्शन ऐसे पता चलेगा अगर kal market ऊपर जाने लगे और कॉल का ओ आई कम होने लगे, पुट का ओ आई बढ़ने लगे अठारह हज़ार पाँच सौ का, छह सौ का, तो हम ये समझेंगे कि मार्केट हमारा और ऊपर जा सकता है। लेकिन अगर kal market नीचे जाने लगे और पुट का ओ आई कम होने लगे और कॉल का ओ आई बढ़ने लगे, तो हम ये समझेंगे कि हमारा मार्केट और नीचे जा सकता है, जो कि संभावना कम लग रही है because जो आपका P C R है वन पॉइंट थ्री वन है, तो पी सी आर आपका बुलिश है, बाई the dip की स्ट्रेटजी आपको रखनी पड़ेगी। अब चलते हैं चार्ट को देख लेते हैं। तो चार्ट को अगर मैं दिखाऊं आपको तो सिंपली एक्चुअली एक वीडियो खराब हो गया तो मैं इसको ये दोबारा रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ओके, तो ये देखिए दूसरी बार मेहनत करनी पड़ती है आपके लिए कभी कभी, वो वाले वीडियो में I think कुछ प्रॉब्लम थी। चलिए तो ऑप्शन चेन को अगर ऑप्शन चेन के बाद अगर मैं आपको डेटा दिखाऊं और चार्ट दिखाऊं, चार्ट यहाँ पे देखिए, मार्केट आपका ओवरऑल जो नेगेटिव ट्रेंड था ये छोटा वाला, इसको यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग के साथ निगलेक्ट करके कंटिन्यू बुलिश जा रहा है। ओके, तो ओवरऑल आपका मार्केट जो है यहाँ पे इसने अच्छा खासा ब्रेकआउट दे दिया है। तो ये जो रेंज है ये सपोर्ट रेंज बन जाएगा, ये रेजिस्टेंस था सपोर्ट का काम करेगा, ये भी रेजिस्टेंस था सपोर्ट का काम करेगा। तो इसीलिए बाई the dip का मैं आपको समझा रहा हूँ, because price action जो है अभी ये बन चुका है। क्लियर। चलिए अब हम इसमें कहाँ पे बाई करेंगे कहाँ पे सेल करेंगे उसको मैं समझा दूँ। तो पंद्रह मिनट के बेसिस पे मैं आपको यहाँ पे समझा दूं। ये ये जो रेंज है ना ये सपोर्ट की रेंज है। तो ये रेंज कहाँ शुरू होगी, फोर फोर्टी, अठारह हजार चालीस से लेकर के अठारह हजार चार सौ बीस, यहां तक आप आने पे कोई भी बाइंग का रिवर्सल मिलेगा तो आप बाई करोगे। पहला टारगेट आपका पाँच सौ, दूसरा टारगेट पाँच सौ पचास, बस उससे ऊपर नहीं, आप वहां पे बुक कर लेना। ओके, तो ये यहाँ पे आप बाई करोगे। दूसरा आपका बाई का सेटअप कहाँ बनेगा, दूसरा आपका बाई का सेटअप बनेगा, फिलहाल यहाँ पे बाई the dip का बन रहा है, और दूसरा आपका सेल का सेटअप बनेगा। सेल का सेटअप कहाँ पे बन सकता है, अगर मार्केट वहां तक पहुंच जाए जो कि है सिक्स फिफ्टी, जिसकी संभावना बहुत कम लग रही है, एक ही दिन में उतना मार्केट जल्दी नहीं बढ़ता, शॉर्ट कवरिंग थी तभी बढ़ा था। सिक्स फिफ्टी तक अगर मार्केट पहुंच जाए, जो कि आपको आने वाले एक दो दिनों में भी अगर मिल सकता है तो आप उसको याद रखोगे, क्योंकि अभी वो जो प्राइस एक्शन है वो वैलिड है, वो जो वहां पे जो ट्रेड होगा अभी भी वैलिड होगा। मतलब हो सकता है कल ना आए तो परसों आ जाए, परसों ना आए तो उसके बाद चला जाए। तो जब सिक्स फिफ्टी के आसपास पहुंचेगा तो वहां पे आप थोड़ा सा एक बार सेलिंग का प्लान करोगे और आप सेलिंग करोगे। ये तो ऊपर की बात हो गई। लेकिन अगर यहाँ पे इसके पहले ही कहीं पे आपको डबल टॉप का फॉर्मेशन मिल गया तो उसके नेकलाइन के ब्रेकडाउन पे आप शॉर्ट करोगे, आपका सीधे सीधे टारगेट हो जाएगा चार सौ पचास का। तो फिलहाल यहाँ पे बाई the dip ऊपर ब्रेकआउट, मतलब ऊपर जाने के बाद डबल टॉप, then उसके बाद उसका ब्रेकडाउन होगा तब आप शॉर्ट करोगे, या फिर कोई हेड एंड शोल्डर का पैटर्न या फिर राइजिंग वेज जैसा भी बनने लगे तो एक कोई एक बेरिश प्राइस देख करके आप ट्रेड करोगे, because कोई फेवर वहां पे प्रॉपर लेवल नहीं है। लेवल जो है सिक्स फिफ्टी का है, तो लेवल्स में आपको नहीं दे सकता because वहां पे लेवल नहीं है। सिक्स फिफ्टी का सेलिंग का लेवल है, नीचे तो लेवल क्लियर है, बट यहाँ पे प्राइस सेक्शन देखना पड़ेगा। अब अगर आपको ये समझ में नहीं आता कि प्राइस सेक्शन मैं नहीं देख सकता तो सिंपली टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके रखो, यहाँ पे मैं बोलता हूँ कि क्या करना है। ओके, यहाँ पे मैं बोलता हूँ कि क्या करना है। चलिए तो अब हम बैंक निफ्टी को देख लेते हैं। बैंक निफ्टी का जो हमारे पास है डेटा वन पॉइंट टू है, ये निफ्टी के कंपैरिजन में उतनी बुलिश नहीं है, निफ्टी ज्यादा बुलिश है इससे। सपोर्ट देखें अगर हम यहाँ पे तो हमारे पास सपोर्ट जो है वो फोर्टी फोर थाउजेंड का है और रेजिस्टेंस भी वहीं पे है। तो यहाँ पे एक्चुअली धुआंधार फाइट हो रही है bulls and buyers, bulls and sell bears के बीच में, तो दोनों लोग फाइट कर रहे हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो अभी भी जो पलड़ा भारी है वो रेजिस्टेंस वालों का है, यानी कि बेयर्स का। ओके, यानी कि फोर्टी फोर थाउजेंड पर रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग है, सपोर्ट भी वहीं पे है लेकिन स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ज्यादा है। तो अगर हम देखें अभी यहाँ पे हम पी सी आर के बेसिस पे सॉरी प्राइस के बेसिस पे तो four three nine nine six Four three nine nine six के पास हम बैठे हैं, तो जस्ट हम यहाँ पे उसके पास में ही बैठे हैं। तो अगर कल मार्केट फोर्टी फोर थाउजेंड के ऊपर जाने लगा तो उस टाइम पे कॉल का ओ आई कम होने लगे और पुट का ओ आई बढ़ने लगे, तो हम ये समझेंगे कि मार्केट और ऊपर जा सकता है। तो अगला टारगेट हमारा ऑप्शन चेन के बेसिस पे forty four thousand five hundred, नहीं उतना दूर हो जाएगा, टू हंड्रेड, ओके, चौवालीस हजार दो सौ का हमारा टारगेट हो जाएगा। लेकिन अगर कल नीचे जाने लगे तो फोर्टी फोर थाउजेंड के पुट के ओ आई कम होने लगे और कॉल के ओ आई बढ़ने लगे, तो हो सकता है कि और नीचे चला जाए। तो नीचे की तरफ जो ऑप्शन चेन के बेस पे मिला वो forty three thousand eight hundred का टारगेट मिलके आ रहा है। तो ये तो हमें ऑप्शन चेन के बेस पे पता चल रहा है। अब हम चलते हैं चार्ट देख लेते हैं। तो चार्ट आपको दिखाऊं यहाँ पे सिंपली इसका प्राइस देखो, ये अभी भी, अच्छा बाय the way अगर आप लोगों को याद हो ये पंद्रह मिनट वाला मेरा टाइम फ्रेम, पंद्रह मिनट में जो मैंने आपके साथ यहाँ पे प्लान शेयर किया था, ओके, कि ट्रेंड लाइन का टूटने के बाद यहाँ पे आप रिवर्सल पे रिजेक्शन होगा तब शॉर्ट करोगे, तो देखो अच्छा खासा चार सौ पॉइंट का आपको फॉल मिला। और ये मैंने यहाँ पे भी वैलिड बताया था इस दिन के लिए जो कि पच्चीस मई था, तो मतलब पच्चीस मई के लिए भी कि वो जो इसका सेल का टारगेट है वो टारगेट ये वाला है, तो जो अभी अचीव नहीं हुआ तो मार्केट यहाँ तक जा सकता है। तो शुरू में ही आपको सेलिंग का टारगेट मिल गया होगा आपने अगर ट्रेड किया होगा तो, और अगर ट्रेड किया है तो जरूर आप कमेंट बॉक्स में लिखा करिए। ओके, चलिए फिलहाल अभी जो प्राइस है वो ऊपर वाली ट्रेंड लाइन अभी भी वैलिड है, तो ऊपर वाली ट्रेंड लाइन रही यहाँ पे, उसी जगह पे यहाँ पे बैठी हुई है। तो देखो ट्रेंड लाइन का प्राइस सेशन कैसे होता है, काम करता है, यानी बुलिश कंफर्मेशन कैसे आएगा, सिंपली उसके ऊपर जाएगी, नीचे आएगी, हॉल्ट करेगी, फिर उसके बाद जब ब्रेकआउट होगा उस रेंज का तब कंफर्म हो जाता है कि वो जाएगा ऊपर। तो ये प्राइस सेक्शन आपको याद रखना है। यानी कल ये जो आपका फोर्टी फोर थाउजेंड सिक्सटी, चौवालीस हजार साठ सत्तर सत्तर मान लो, चौवालीस हजार सत्तर के ऊपर अगर मार्केट निकले, पांच मिनट की कैंडल क्लोज हो जाए, फिर नीचे आए अगर थोड़ा सा पुल बैक ले और फिर उसके बाद जब उस रेंज का ब्रेकआउट हो तब आप बाई करना। यहाँ पे स्विंग लो सपोर्ट होगा, टारगेट आपका सीधे सीधे निकल के आ जाएगा सात सौ का, आ, नहीं forty four thousand three hundred five hundred और कितना है एक मिनट, तीन सौ चार सौ, ये टारगेट आप लेके चल सकते हो। ठीक, यहाँ पे दूसरा भी प्लानिंग है, अगर मैं पांच मिनट का चार्ट आपको दिखाऊं तो पांच मिनट के चार्ट पे देखिए, अब चूंकि रेजिस्टेंस के रेजिस्टेंस के पास है, मतलब ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है, यहाँ पे देखिए इसने डबल टॉप का फॉर्मेशन बनाया है। तो डबल टॉप का फॉर्मेशन का जो नेकलाइन है उसका नेकलाइन यहाँ पे है forty three thousand nine sixty, sixty sixty five मान लो। तो इसके नीचे अगर निकलेगी तो फिर उसके पास सपोर्ट कहीं पे नहीं है, तो अगला जो सपोर्ट है वो सीधे सीधे एट फिफ्टी का है, तिरालीस हजार आठ सौ पचास। तो अगर kal market बैंक निफ्टी यानी कि इसके नीचे निकले और फिर थोड़ा सा ऊपर जाकर के फिर से नीचे आने का प्रयास करे तो आप शॉर्ट करोगे, सीधे सीधे टारगेट आपका एट सिक्सटी एट फिफ्टी होगा। और साथ ही साथ मैंने आपको पुट के ओ आई को भी देखने का बताया है और कॉल का ओ आई भी देखने को बताया है, तो उसको देखना और उसके हिसाब से ट्रेड करना। अगर इन सब के अलावा मुझे कोई नई अपॉर्चुनिटी दिखेगी, फिलहाल के लिए तो इतनी ही है, तो मैं आपके साथ अपने टेलीग्राम चैनल में शेयर करूंगा, इसको जरूर ज्वाइन करके रखें। अगर आप यही सब चीजें मुझसे सीखना चाहते हो कि सर जी ये सब चीजें कैसे पता चलती है, तो ये सब मैं अपनी पूरी क्लासेस में सिखाता हूँ। और ये फिलहाल आप वीडियो देखेंगे, अगली बैच जो है बीस जून से चालू होगी, तो हर महीने मेरी नई बैचेस चलती रहती हैं, आप ज्वाइन कर सकते हो। हर महीने की बीस तारीख से नई बैच चालू होती है, तो फिलहाल नई बैच जो है वो बीस जून से चालू होगी। ये वीडियो देखिए, पूरी मैंने डिटेल दे रखी है कि क्या क्या आपको सीखने को मिलेगा। और अगर आपको अच्छा लगे तो क्लासेस ज्वाइन करिए, कोई कंफ्यूजन हो तो इस नंबर पर कॉल करके एक बार पूछ लीजिए। सो ये एनालिसिस अभी के लिए इतनी ही। Thank you and wishing you all the best.